जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 जुलाई से 30 जुलाई तक के तुला राशि फल के बारे में कि ये जो सात दिन हैं, जुलाई माह के अंतिम सात दिन, ये तुला राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। इन सात दिनों में किस तरह के बदलाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे, अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में देखने को मिलेंगे। कौन सा ग्रह कहाँ होगा, किन ग्रहों का शुभ प्रभाव होगा, किन ग्रहों से सावधानी रखनी है और आप क्या उपाय कर सकते हैं। एक एक दिन के बारे में मैं आपको प्रेडिक्शन करने वाली हूँ। कौन सा दिन आपके लिए सबसे शुभ रहने वाला है, किस दिन आपको क्या लाभ मिल सकता है, किस दिन आपको सावधानी रखनी है, और शुभ रंग भी बताऊंगी मैं आपको, और साथ में वीडियो के अंत में उपाय भी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय से पहले या फिर समय पर सभी जानकारी मिलती रहती है। तो बात करें 24 जुलाई से 30 जुलाई तक, जो कि इस जुलाई के महीने के अंतिम दिन है। अब जो ग्रहों की स्थिति अगर देखी जाए कि ग्रह किस तरह से इस पूरे सप्ताह में रहेंगे, तो आपकी राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव, और शुक्रदेव कहाँ हैं? सिंह राशि में वक्री अवस्था में बैठे हुए हैं और अभी वक्री अवस्था में ही रहेंगे पूरे सप्ताह में। साथ में 25 जुलाई को जरूर बुध का राशि परिवर्तन हो जाएगा सिंह राशि में। तो सिंह राशि में सूर्य के शुक्र के साथ बुध भी होंगे और मंगल भी मौजूद हैं। तीन ग्रह ये यहाँ सिंह राशि में मौजूद हैं आपके ग्यारहवें भाव में। सूर्य कर्क राशि में मौजूद हैं और मंगल का हो ही गया है। बाकी राहु आपके लगन, केतु आपके लगन में बैठे हैं, राहु मेष राशि में विराजमान है, गुरु और राहु, और शनि जो है वो आपके पंचम भाव में है, यानी कि वो कुंभ राशि में बैठे हुए हैं। तो ये है हमारी ग्रहों की स्थिति। अब अगर देखें कि चंद्रमा की स्थिति इस सप्ताह में कैसी होगी, तो कन्या राशि से चंद्रमा गोचर करते हुए 30 जुलाई तक धनु राशि तक जाएंगे। तो कन्या और तुला, वृश्चिक, धनु, इन चार भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी, जिसके अनुसार आपकी जो दिनचर्या उसमें परिवर्तन होंगे। एक और चीज मैं बता दूं, सूर्य जो है पूरे सप्ताह में पुष्य नक्षत्र में रहेंगे, जो एक बहुत ही ज्यादा उत्तम चीज है, क्योंकि पुष्य नक्षत्र में सब, इस पूरे सप्ताह में सूर्य का होना कहीं ना कहीं बहुत ही फेवरेबल होने वाला है। अब ये सप्ताह में जो सावन माह की दूसरी एकादशी तिथि भी आएगी, योग भी कई तरह के निर्मित होने वाले हैं जो काफी शुभ योग होंगे, उन योगों का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं कि इन सात दिनों में क्या कुछ खास होगा, क्या आपके लिए उत्तम होने वाला है। तो तुला राशि के जातकों, ये तो आप बिल्कुल एकदम खुश हो जाइए, क्योंकि ये सप्ताह सौभाग्य को लेकर आया है। ग्रहों की स्थितियां बहुत अच्छी हैं, सावन का महीना चल रहा है, शिव की कृपा आपके लिए बनी हुई है, और जो ग्रहों की स्थिति और शिव की जो कृपा है उसी के आधार पर आपकी जो शुरुआत है बड़ी शानदार तरीके से होगी।
सप्ताह की शुरुआत में ही करियर, कारोबार के सिलसिले में आपको कोई यात्रा करनी पड़ सकती है और ये जो यात्रा होगी ये लंबी दूरी की यात्रा भी हो सकती है, जो आपके लिए उन्नति लेकर आएगी, आपके लिए बड़े लाभ का कारण बन सकती है। यात्राओं के दौरान कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात, प्रभावी लोगों से मुलाकात होगी, जान पहचान बढ़ेगी, जिनके साथ जुड़कर भविष्य में किसी लाभदायक योजना से जुड़ने का अवसर भी आपको प्राप्त हो सकता है। और जो इस राशि के व्यवसाय से जुड़े लोग हैं, यानी व्यवसाय करते हैं, तो इस सप्ताह में बाजार में तेजी आने वाली है और आप उसका भरपूर लाभ उठाने में कामयाबी भी हासिल करेंगे। अगर आप अपनी कारोबार का विस्तार करना चाहते हैं तो इस सप्ताह में आपकी ये कामना भी पूरी होगी, बिल्कुल पूरी होती हुई नजर आ रही है। आप किसी तरह का इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, अपने बिजनेस को बढ़ाना चाह रहे हैं, अपने संपर्कों के जरिए आप ऑनलाइन भी शुरू करना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके से अपने बिजनेस को आपको बढ़ाना है, तो इस सप्ताह में आप प्रयास भी करेंगे और वो प्रयास आपके जो है वो सक्सेसफुल भी होंगे और मार्केट में आपकी साख भी बढ़ेगी। तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा समय है। नौकरी पेशा जातकों की मैं बात करूं तो नौकरी पेशा लोगों की जो आय के सोर्सेज हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तो आप नौकरी करते हैं, देखो सोर्स तो वो है आपकी जो इनकम है उसका, इसके अलावा इसके अलावा भी एक्स्ट्रा सोर्सेज बन रहे हैं आपके लिए इनकम के। और वो किस किस जगह से होने हैं, ये तो जहां आपने कहीं भी ऐसा जुड़ाव कर रखा है, कहीं भी ऐसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर कहीं भी ऐसी चीजों से जुड़े हैं, वहां से लाभ होने वाला है। रोजगार के बेहतर अवसर प्राप्त होंगे, संचित धन में वृद्धि होगी। सप्ताह का जो मध्य भाव होगा उसमें आपको अपने या तो लव पार्टनर से, अगर आप प्रेम संबंध में है तो लव पार्टनर से, और विवाहित है तो जीवन साथी से कोई बड़ा अच्छा सरप्राइज मिल सकता है। ये सरप्राइज किसी भी तरह का हो सकता है, कोई गिफ्ट भी हो सकता है या किसी भी तरह का हो सकता है। इस दौरान आप अपने पार्टनर के साथ हंसी खुशी के पल बिताएंगे और किसी धार्मिक यात्रा पर भी आपका जाना संभव हो सकता है। सप्ताह के उत्तरार्ध में भूमि भवन का कोई अगर विवाद चल रहा है ना, तो उसमें थोड़ा जरूर परेशानी हो सकती है। क्रय विक्रय की अब बात चल रही थी तो उसकी कामना पूरी होने के योग बने हुए हैं। और खास बात यह है कि ऐसे सौदे में आपको मनचाहा लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि ऐसे सौदों में मनचाहा लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है, लेकिन आपके लिए यहाँ बहुत अच्छा योग बना हुआ है ऐसे सौदों में मनचाहे लाभ का। कोर्ट कचहरी या फिर किसी भी अन्य विवाद, उसका कोर्ट कचहरी में कोई केस चल रहा है तो किसी प्रभावी व्यक्ति के माध्यम से उसका हल भी निकलता दिखाई देगा, जिससे आप मानसिक रूप से एक बहुत राहत महसूस कर पाएंगे। इस सप्ताह में संतान पक्ष से जुड़ी कोई चिंता भी दूर हो सकती है और सेहत की दृष्टि से भी ये जो समय है ये मुझे अच्छा ही दिखाई दे रहा है।
करियर में देखिए, करियर को बेहतर करने के लिए आपको इस सप्ताह में मदद भी प्राप्त होगी और अच्छा है, आपको मदद मिलेगी। आपके भाई बहन आपको वो कोई बड़ी जिम्मेदारी भी दे सकते हैं जिससे आपको लाभ होगा। मार्ग में चुनौतियां आएंगी, लेकिन चुनौतियों को आप पार कर पाएंगे, धैर्य के साथ काम करेंगे, हर समस्या से आप आगे निकलेंगे, हर समस्या से सफल होंगे। अब बृहस्पति कहाँ है? सप्तम भाव में है राहु के साथ, तो उनकी जो मौजूदगी है वो क्या करेगी, उन लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है जिनको पैरों में दर्द चल रहा था, मोच थी, जोड़ों में दर्द था, इस तरह की दिक्कतें थी, तो उनको विशेष रूप से बहुत लाभ मिलने वाला है। और विशेष रूप से ये सप्ताह 50 वर्ष से ज्यादा की आयु वाले लोगों के लिए बहुत उत्तम होने वाला है। आपके छोटे भाई बहन आपसे पैसे भी मांग सकते हैं, तो उनकी मदद आप कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स की अगर बात की जाए तो बुध कहाँ है? 10वें भाव में, और उसके बाद 11वें भाव में चले जाएंगे, 25 को ही जाएंगे लेकिन। तो ये जो समय होगा आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मेहनत तो करनी पड़ रही है और मेहनत आप करेंगे तो ही आपको अच्छे रिजल्ट भी प्राप्त होंगे। हालांकि आपका भाग्य भी आपका सपोर्ट कर रहा है, लेकिन धैर्य के साथ ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आप अपनी पढ़ाई पर करके चलें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट उससे देखने को मिलेंगे। बस आपको फोकस ज़रूर करके चलना है, बना कर रखना है। और मंगलवार और बुधवार का जो समय आएगा इस सप्ताह में, तब आपके लिए नई राह खुलेंगी, आपके कामों में प्रगति देखने को मिलेगी, आपकी बनाई गई योजनाएं सफल हो जाएंगी, आपके पुराने परिचितों से आपको लाभ मिलेगा। और गुरुवार के दिन थोड़ी सावधानी रखनी है, जो इस सप्ताह में गुरुवार का दिन आएगा उस दिन पड़ोसियों से विवाद की आशंकाएं बनी हुई हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। इसके अलावा शुक्रवार का दिन आएगा, शनिवार का दिन आएगा, तो कोई भी परेशानी नहीं आएगी, चीजें आपके फेवर में रहेंगी और आपकी रुचि जो है वो जरूर किसी धार्मिक स्थल में जाने के लिए हो सकती है। आपके कारोबार में भी तेजी देखने को मिलेगी और नौकरी के द्वारा आपको टूर पर जाने का मौका भी मिल सकता है। जो राशि के स्टूडेंट हैं उनको शिक्षक भी सहयोग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो चीजें जो हैं ये कहीं ना कहीं आपके लिए बड़ी अच्छी होने वाली हैं। तो सप्ताह आपके लिए अच्छा है और शुक्रवार का दिन बहुत अच्छा भी बीतेगा, धन संबंधी समस्याएं भी दूर होंगी। अब बात करें कि क्या शुभ रंग है, तो देखिए जो तुला राशि के जातक हैं उनके लिए जो शुभ रंग है वो नारंगी और काला है। शुभ तिथि जो रहेगी पच्चीस का 25 जुलाई और 28 जुलाई का दिन, और जो दिन है मंगलवार और शुक्रवार का दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तम रहेगा। उपाय की बात करते हैं तो तुला राशि के जातकों को हनुमान जी के सामने एक तेल का दीपक आप प्रतिदिन जलाएं पूरे सप्ताह में, और साथ ही झूठ का सहारा बिल्कुल ना लें किसी भी काम को पूरा करने के लिए भी, क्योंकि सच सामने आ ही जाता है। और एक काम और कर सकते हैं, भगवान गणेश को मूंग के लड्डू आप ज़रूर चढ़ाएं बुधवार के दिन, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।